बॉलिवुड इंडास्ट्री के क्रिश यानि रितिक रौशन के लिए कितनी ही लड़कियां दिवानी है वैल रितिक की जितनी भी फिल्में बॉक्स आफिस पर आई हर फिल्म में रितिक ने धंबाल मचाया है आज भले ही रितिक और सुजैन एक दूसरे के साथ नहीं है लेकिन ये बात कम ही लोग जानते हैं कि रितिक जब ज्यादा डरने या परेशान होने लगते हैं वो हकलाने लगते हैं और रितिक ने इस बात का खुलासा साल 2009 में फराग खान के शो में किया था उन्होंने बताया था कि जब वो सुजैन खान के साथ पहली बार डेट पर गए थे तो वो इतना ज्यादा डर रहे थे कि हकलाहट के मारे वेटर को ओर्डर नहीं दे पाए और फिर सुजैन ने उनको समझाया और खुद ओर्डर किया और तो और बिल भी सुजैन नहीं पे किया था रितिक अपने कॉलेज के टाइम पर किसी से भी बात नहीं करते थे वो बेहत ही शर्मीले थे और कॉलेज टाइम पर सुजैन खान एक ऐसी पहली लड़की थी जिसने रितिक रोशन से बात की आज भले ही दोनों का तलाख हो चुका है लेकिन उनके फैन्स को आज भी विश्वास नहीं होता है कि दोनों एक दूसरे से अलग हो चुके हैं खेर अभी विडियो को लाइक करें शेयर करें और अभी चानल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चट पटी नियूज देखने के लिए